Hello friends, welcome to my channel recipe recipe. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए समर स्पेशल आइसक्रीम की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये कस्टर्ड आइसक्रीम की रेसिपी है जिसे कि मैंने बहुत ही आसान तरीके से घर पर बनाया है। इसे बनाने में मैंने दूध का भी इस्तेमाल किया है, बावजूद इसके कस्टर्ड आइसक्रीम की ये रेसिपी बहुत ही सॉफ्ट और क्रीमी बनी है। रेसिपी बनाने में मैंने बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स शेयर किए हैं, इसलिए फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी की शुरुआत करते हैं। कस्टर्ड आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने अमूल फ्रेश क्रीम लिया है दो कप। चूँकि फ्रेश क्रीम बहुत आसानी से मार्केट में कहीं भी मिल जाता है, इसलिए आइसक्रीम बनाने में मैं ज़्यादातर फ्रेश क्रीम का ही इस्तेमाल करती हूँ। फ्रेश क्रीम बहुत सारे ब्रांड में आती है, आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम की जगह डेयरी या non dairy heavy whipping cream का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रीम जो भी हो, फ्रिज की ठंडी की हुई होनी चाहिए, एकदम चिल्ड होनी चाहिए। कंडेंस्ड मिल्क है एक कप, फुल क्रीम दूध एक कप। इस रेसिपी में हमें फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करना है। Custard powder two tablespoon. मैंने वनीला फ्लेवर वाले कस्टर्ड पाउडर का इस्तेमाल किया है। मेज़रमेंट के लिए मैंने 250 ml के कप का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले मैं कस्टर्ड तैयार कर रही हूँ, तब तक के लिए मैं क्रीम को फ्रिज में रख देती हूँ ताकि ये ठंडी रहे। क्रीम अगर थोड़ी सी भी गर्म हो गई तो ये भी नहीं हो पाएगी। कस्टर्ड पाउडर घोलने के लिए मैं एक कप दूध से टू टेबल स्पून दूध निकाल रही हूँ। ज़्यादा दूध हमें नहीं निकालना है। इस दूध का टेम्परेचर नॉर्मल है। इसमें कस्टर्ड पाउडर हम डाल देंगे और इसे अच्छे से घोलेंगे। फ्रेंड्स, गर्म दूध में कस्टर्ड पाउडर नहीं घोलना चाहिए क्योंकि गर्म दूध में इसे घोलने से ये लम्स बनाने लगता है। अब हम कस्टर्ड तैयार करेंगे। इसके लिए मैं बचे दूध को उबाल लेती हूँ। दूध की मात्रा कम है, इसलिए अभी गैस की फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम करके रखा है ताकि दूध जले नहीं। इसे बीच-बीच में चलाते रहना है। हम दूध में एक उबाल आने का वेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, दूध में उबाल आने लगा है। अब हम इसमें कंडेंस्ड मिल्क डाल देंगे। इस समय गैस की फ्लेम को लो कर देना है ताकि ये जले नहीं। इसे अच्छे से दूध में हम मिलाएंगे। कंडेंस्ड मिल्क दूध में अच्छे से मिल चुका है। फ्रेंड्स, कंडेंस्ड मिल्क का टेम्परेचर नॉर्मल था, इस वजह से तैयार मिक्सचर का टेम्परेचर गिर चुका है। हम इसमें फिर से एक उबाल आने का वेट करेंगे। इस समय गैस की फ्लेम को लो रखना है और इसे लगातार चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। चूँकि कस्टर्ड बनाने के लिए हमने दूध की मात्रा बहुत कम ली है, साथ ही इसमें कंडेंस्ड मिल्क का भी इस्तेमाल किया है, इसलिए फ्रेंड्स इस रेसिपी में कस्टर्ड बनाते समय नॉन स्टिक बर्तन का ही इस्तेमाल करें ताकि ये मिक्सचर जले नहीं। अगर ये मिक्सचर थोड़ा सा भी जल गया तो आइसक्रीम का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसमें उबाल आने लगा है। अब हम इसमें कस्टर्ड का घोल डालेंगे। फ्रेंड्स, घोल डालने से पहले हमें इसे एक बार अच्छे से मिला लेना है ताकि पेंदी में जो भी कस्टर्ड पाउडर बैठ गया हो अच्छे से घुल जाए। हम इसमें कस्टर्ड का घोल थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे चलाते रहेंगे। अब हम इसे लो फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे। इसे तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। इसे लगातार चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। धीरे-धीरे ये मिक्सचर गाढ़ा होने लगेगा।
लगभग चार मिनट हो चुके हैं, अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। कस्टर्ड को हमें इतना ही गाढ़ा होने तक पकाना है। अब हम कस्टर्ड को नॉर्मल टेम्परेचर तक आने तक ठंडा करेंगे। इसे थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते रहना है ताकि इस पर पपड़ी नहीं बने। कस्टर्ड बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, हमें इसे बिल्कुल चिल्ड करना है, इसलिए मैं इसे 10 से 15 मिनट के लिए डीप फ्रीजर में रख देती हूँ। क्रीम पिघले नहीं, इसके लिए इसका चिल्ड होना ज़रूरी है। अब मैं क्रीम को विप कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने आइस बेड बना लिया है, इससे क्रीम आसानी से विप हो जाती है। इसके ऊपर हम फ्रेश क्रीम का बोल रखेंगे। इसको मैंने तुरंत अभी फ्रिज से निकाला है, ये बहुत अच्छे से चिल्ड है। क्रीम को मीडियम टू हाई स्पीड पर इलेक्ट्रिक बीटर से इसमें सॉफ्ट पीक आने तक बीट करना है। इलेक्ट्रिक बीटर से क्रीम आसानी से और कम समय में विप हो जाती है। फ्रेंड्स, हमें बीटर की स्पीड को कम या ज़्यादा नहीं करते रहना है। बीटर की स्पीड कम या ज़्यादा करते रहने से क्रीम अच्छे से विप नहीं हो पाती है। विप होने के बाद ये क्रीम डबल से भी ज़्यादा हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, क्रीम की थिकनेस धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। लगभग पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, क्रीम में सॉफ्ट पीक बन रहे हैं। हम क्रीम को और ज़्यादा विप नहीं करेंगे। इस क्रीम को हमें आइस बेड पर से नहीं हटाना है। कस्टर्ड को मैंने डीप फ्रीजर से निकाल लिया है। देखिए फ्रेंड्स, कस्टर्ड कितना ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। फ्रेंड्स, इस बात को ध्यान में रखना है, तैयार कस्टर्ड का टेम्परेचर विप्ड क्रीम के बराबर होना चाहिए या फिर उससे कम होना चाहिए। इसका टेम्परेचर क्रीम से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, ज़्यादा रहने पर क्रीम पिघल सकती है। हम इसमें एक बार बीटर चला लेंगे ताकि इसका टेक्सचर थोड़ा सा स्मूथ हो जाए और इसमें थोड़ी सी भी पपड़ी नहीं बचे। अब हम कस्टर्ड को विप्ड क्रीम में डाल देंगे। इसे हल्के हाथ से क्रीम में फोल्ड करेंगे। विप्ड क्रीम को आइस बेड से नहीं हटाना है। आइस बेड पर से क्रीम को हटाने से क्रीम पिघल सकती है। फ्रेंड्स, अगर इस समय आपको आइसक्रीम के मिक्सचर का कलर थोड़ा हल्का लग रहा हो तब आप इसमें फूड कलर ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें एक ड्रॉप येलो फूड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ। फूड कलर का इस्तेमाल बिल्कुल ऑप्शनल है। मैं इसमें एक से डेढ़ मिनट के लिए बीटर चला लेती हूँ ताकि विप्ड क्रीम, कस्टर्ड और फूड कलर अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको ज़्यादा देर तक बीट नहीं करना है क्योंकि डेयरी वाली क्रीम ज़्यादा देर तक बीट करने पर विप्ड होने के बाद ये धीरे धीरे पिघलने भी लगती है। ये देखिए फ्रेंड्स, आइसक्रीम का मिक्सचर पहले जैसा थिक हो चुका है। हम इसे एक बार स्पैचुला से भी मिला लेंगे। साइड में लगे मिक्सचर को भी अच्छे से फोल्ड कर देंगे। आइसक्रीम के मिक्सचर की थिकनेस ऐसी ही होनी चाहिए। क्रीम को स्पैचुला पर उठाकर पलटने से ये आसानी से नहीं गिरना चाहिए। साथ ही क्रीम में इस समय सॉफ्ट पीक भी बननी चाहिए। अब हम जल्दी से मिक्सचर को एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। कंटेनर एयर टाइट होना चाहिए, इससे आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल बनने के कम चांसेज होते हैं। साथ ही आइसक्रीम का मिक्सचर कंटेनर के आधे से ज़्यादा होना चाहिए, इससे आइसक्रीम अच्छे से सेट होती है।
इसको हम प्लेन कर लेंगे। कंटेनर को थोड़ा सा टैप भी कर लेंगे। इस पर एल्युमिनियम फॉइल लगाकर इसकी लिड को लगा देंगे। एल्युमिनियम फॉइल की जगह हम बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसे छः से सात घंटे के लिए डीप फ्रीजर में रख देती हूँ। छः से सात घंटे के बाद मैं इसे फिर से थोड़ी देर के लिए बीट करूँगी। ये प्रोसेस मैं दो बार करूँगी। ऐसा करने से आइसक्रीम सॉफ्ट और क्रीमी बनती है। साथ ही इसमें आइस क्रिस्टल भी नहीं बनते हैं। सात घंटे बाद मैं आइसक्रीम को दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आइसक्रीम काफ़ी हद तक जम चुकी है। हम इसे कांटे चम्मच से इस तरीके से मिलाएंगे ताकि आइसक्रीम कंटेनर को छोड़ दे। इस समय हमें आइसक्रीम को पिघलाना नहीं है। आइसक्रीम को एक बड़े बोल में निकाल लेती हूँ। हम इसमें बीटर को घुमाते हुए थोड़ी देर के लिए चलाएंगे। चूँकि हमने आइसक्रीम में दूध का भी इस्तेमाल किया है, इसलिए फ्रेंड्स इस समय मिक्सचर को बीट करने के लिए बीटर का ही इस्तेमाल करें। इस समय मिक्सी का इस्तेमाल करने से आइसक्रीम का मिक्सचर लिक्विड ही हो जाएगा। बीटर को और ज़्यादा नहीं चलाना है। मैंने मुश्किल से एक मिनट के लिए बीटर को चलाया है। इसको ज़्यादा चलाने से मिक्सचर ज़्यादा लिक्विड ही हो सकता है। आइसक्रीम के मिक्सचर का टेक्सचर इस समय ऐसा ही थिक होना चाहिए। इससे आइसक्रीम को सेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और साथ ही ये सॉफ्ट और क्रीमी भी बनेगा। इसके ऊपर एल्युमिनियम फॉइल लगाकर इसकी लिड को लगा देंगे। हम फिर से इसे छः से सात घंटे के लिए डीप फ्रीजर में रखेंगे और छः से सात घंटे बाद फिर से हम इसी प्रोसेस को दोहराएंगे। फ्रेंड्स, आइसक्रीम को इस तरीके से बीट करने का प्रोसेस हम जितनी ज़्यादा बार करेंगे आइसक्रीम उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। इस प्रोसेस को एटलीस्ट दो बार ज़रूर करना है। दूसरी बार के प्रोसेस के बाद मैं आइसक्रीम को ओवरनाइट के लिए सेट होने के लिए डीप फ्रीज़र में छोड़ दूँगी। फ्रेंड्स, ओवरनाइट के बाद मैं आइसक्रीम को दिखा रही हूँ। ये आइसक्रीम बहुत अच्छे से सेट हुई है। आइसक्रीम को स्कूप आउट करने से पहले हमें स्कूपर को गर्म पानी में ज़रूर डिप कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, आइसक्रीम कितने आसानी से स्कूप आउट हो रही है। फ्रेंड्स, आइसक्रीम अच्छे से स्कूप आउट हो, इसके लिए इसे सर्व करने से 15 मिनट पहले डीप फ्रीजर से निकालकर फ्रिज में रख देना चाहिए। इससे आइसक्रीम स्कूप आउट करने में कोई परेशानी नहीं होती है। फ्रेंड्स, आइसक्रीम में जो क्रैक्स जैसे दिख रहे हैं, इन क्रैक्स का मतलब है कि आइसक्रीम बहुत अच्छे से सेट हुई है। मैं कस्टर्ड आइसक्रीम को कटे बादाम, पिस्ता, टूटी फ्रूटी से गार्निश कर रही हूँ। आप इसे अपने हिसाब से गार्निश करके या बिना गार्निश करके भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप सब भी मेरे तरीके से कस्टर्ड आइसक्रीम की इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए। आइसक्रीम बिल्कुल बाजार जैसी सॉफ्ट, क्रीमी और टेस्टी बनेगी। फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिए। साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।